नमो नमः। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छठी के चतुर्थ पाठ का अध्ययन करेंगे। चतुर्थ पाठ मतलब पाठ चार, जिसका शीर्षक है अकारांता स्त्रीलिंग शब्दाः। अकारांत स्त्रीलिंग शब्द। प्रिय छात्रा प्रिय छात्रा मतलब प्रिय छात्रों। वयम जानीमः वयम जानीमः मतलब हम जान गए हैं। यत् संस्कृत भाषायां त्रीणि लिंगानि भवन्ति, कि संस्कृत भाषा में तीन लिंग होते हैं। पहला है पुल्लिंग, दूसरा है स्त्रीलिंग और तीसरा है नपुंसक लिंगम। एतस्मिन् पाठे अकारांत स्त्रीलिंग शब्दानां विषय पठामः। इस पाठ में हम अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के विषय में पढ़ेंगे। अकारांता स्त्रीलिंग शब्दाः, ये शब्दा स्त्री जातिं सूचयन्ति, ते स्त्रीलिंग शब्दाः भवन्ति। जो शब्द स्त्री जाति को सूचित करते हैं वे स्त्रीलिंग शब्द होते हैं। तेषु येषाम् अन्ते आ स्वरस्य ध्वनि भवति। जिन स्त्रीलिंग शब्दों के अंत में आ की ध्वनि आती है ते अकारांत स्त्रीलिंग शब्दाः भवन्ति, वे अकारांत स्त्रीलिंग शब्द होते हैं। अकारांताः यथा, यथा मतलब जैसे, लता, महिला, पुस्तिका। अकारांत स्त्रीलिंग शब्दानां स्वरूपम एतेन प्रकारेण त्रिषु वचनेषु भवति। अकारांत शब्दों का स्वरूप तीनों वचनों में निम्न प्रकार से होता है। जैसे नीचे दिया गया है चटका, चटका, चटके, चटकाहा। अकारांत स्त्रीलिंग शब्दानां कानिचित् उदाहरणानि प्रदत्तानि। अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, जैसे बालिका। बालिका को तीनों वचनों में देखेंगे, बालिका, बालिके, बालिकाः। छात्रा, छात्राः, छात्रे, छात्राः। अजा, अजा, अजे, अजाः। नासिका, नासिका, नासिके, नासिकाः। उसी प्रकार से चटका, चटका, चटके, चटकाहा। फिर मूषिका का देखो, मूषिका, मूषिके, मूषिकाः। फिर है शिला, शिला मतलब होता पत्थर, शिला, शिले, शिलाहा। फिर है गायिका, गायिका, गायिके, गायिकाः।
अब आगे देखिए नौका। नौका, नौके, नौकाहा। फिर है पादुका। पादुका मतलब होता है चप्पल। पादुका, पादुके, पादुकाहा। फिर है कपाटिका। कपाटिका मतलब पेटी, अलमारी जिसको बोलते कबर्ड। कपाटिका, कपाटिके, कपाटिकाहा। मक्षिका। मक्षिका मतलब मक्खी। मक्षिका, मक्षिके, मक्षिकाहा। शाखा। शाखा मतलब टहनी। शाखा, शाखे, शाखा शाखाहा। लिंग परिवर्तनम। केषाञ्चित् पुल्लिंग शब्दानाम् अन्ते आ योजित्वा स्त्रीलिंगानां शब्दानां निर्माणं भवति। कुछ पुल्लिंग शब्दों के आगे आ जोड़ने से स्त्रीलिंग शब्दों का निर्माण होता है। यथा जैसे अग्रज, अग्रजा, चटक, चटका, गायक, गायिका। इस तरह के से प्यारे बच्चों, यह अपना चैप्टर समाप्त होता है। अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।